Find five rational number between question number one इसका two by three and four by five, number two minus three by two and five by three, and question third one by four and one by two. ये तीन क्वेश्चन हमें दिए हुए हैं, तीनों के हमें फाइव फाइव Rational Number निकालने हैं। तो फिर से हम वही काम करेंगे जो इससे पहले हम करते हैं। अगर एलसीएम हम निकालते हैं तो इनका फिफ्टीन होता है, तो यहाँ फाइव का मल्टीपल करेंगे तो टेन होगा, और यहाँ पर अगर हम थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व होगा। तो टेन और ट्वेल्व के बीच में फाइव का गैप नहीं है, इसलिए हम इसमें और भी कुछ मल्टीप्लाई करेंगे तो जाके डिनोमिनेटर जो आएगा उस हिसाब से न्यूमरेटर में फाइव का गैप हमें मिलना चाहिए। इस बात को ध्यान में रखते हुए हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम लिखते हैं पहले प्रॉब्लम का टू बाई थ्री, ठीक है। इस पर हम मल्टीप्लाई कर क्या करें कि हमें एक बड़ा डिनोमिनेटर मिलता हुआ नज़र आए। तो टू बाई थ्री में अगर हम मान लीजिए, हमने तो यहाँ देखा कि सिर्फ एलसीएम लेने से हमारा काम नहीं चलेगा, तो अगर मान लीजिए हम उसमें और भी मल्टीप्लाई कुछ करें तो फिफ्टीन अगर एलसीएम है टू का मल्टीप्लाई करें तो थर्टी हो, तो अगर थ्री से हम डिवाइड करते हैं थर्टी को तो टेन टाइम जाता है, तो टेन इंटू टू यानी कि ट्वेंटी होगा। और यहाँ पर अगर ये फाइव है, थर्टी अगर एलसीएम लेते हैं हम डिनोमिनेटर में तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी होता तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर होगा। तो ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर के बीच में भी फाइव Rational Number हमें नहीं दिख रहे हैं, तो और भी और मल्टी मल्टीपल हम उसमें कर देंगे, दैट मीन हम सिक्सटी की ओर जा रहे हैं। तो इसका मतलब सिक्सटी लाने के लिए इसमें किसका मल्टीपल करना पड़ेगा हमें डिनोमिनेटर में, तो ट्वेंटी का दिख रहा है। तो ये भी हम करके देख लेते हैं। तो ट्वेंटी ऊपर और नीचे हमने किया मल्टीप्लाई, तो ये हो गया यहाँ पर फोर्टी बाई सिक्सटी। आप डायरेक्ट भी बड़ा नंबर लेके कर सकते हैं डिनोमिनेटर में, कोई टेंशन नहीं है इस बात का, ठीक है। और सेकंड जो है फोर बाई फाइव, इसका भी डिनोमिनेटर हमें सिक्सटी लाना है, तो इसमें हमें ऊपर नीचे ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो चलिए करते हैं वो भी हम। यहाँ पर एंड हमने लिखा और फोर बाई फाइव में हमने ट्वेल्व डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का हम मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर ट्वेल्व और यहाँ पर ट्वेल्व, अब ये हो गया फोर्टी एट और ये हो गया सिक्सटी, तो इक्वल टू यहाँ पर हम लिख सकते हैं फोर्टी एट बाई सिक्सटी। देखिए दोनों का डिनोमिनेटर सेम पहली शर्त है और न्यूमरेटर के बीच में फाइव का गैप होना चाहिए, तो ये दोनों चीज़ को फुलफिल कर रहा है। तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं, ठीक है। आप इसको उसके और भी मल्टीपल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लीजिए कि आप यहाँ पे थर्टी का भी मल्टीप्लाई करें तो नाइन्टी हो जाएगा। इसको नाइन्टी करने के लिए हमें एटीन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, उसमें भी निकलेगा।
तो फिलहाल हम यहाँ पे 40 बाई सिक्सटी और 48 बाई सिक्सटी के बीच में 5 Rational Number लिखने जा रहे हैं। तो इसे हम लिखते हैं 5 Rational Number बिटवीन इन दोनों के बीच के Rational Number लिखने। तो देखिए यहाँ पर 40 और ये 48 है, तो 40 और 48 के बीच में 5 हमें नंबर दिख रहे हैं, तो उनमें से कोई भी नंबर हम लिख सकते हैं न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर तो 60 लिखना ही है। तो यहाँ पर हम चालू कर रहे हैं 41 by sixty, forty two by sixty, forty three by sixty, forty four by sixty and forty five by sixty. चूँकि ये Rational Number हमने लिखने की कोशिश की है, लेकिन ये एक्चुअली फ्रैक्शन है क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। Rational Number का मतलब होता है P and Q has no common factor. तो हम इसको लिखने जा रहे हैं 41 से 60 पे कुछ भी कटता नहीं दिख रहा है, तो एज इट इज हमने लिखा। यहाँ पे यहाँ पर दिख रहा है कि हम इसे 6 से काट सकते हैं, तो 6 सेवन जा और 6 टेन जा, तो हमने यहाँ पे लिखा सिक्स बाई टेन। ये कटता नहीं दिख रहा है, एज इट इज हमने लिखा। यहाँ पर देखिए 4 से कटता दिख रहा है, तो ये 11 हो गया और ये 4 से काटेंगे तो 15, दैट मीन्स 11 बाई 15। और यहाँ पर 15 के टेबल से कटता दिख रहा है, 3 जा और ये 4 जा, तो 3 बाई 4। इस प्रकार से ये 5 Rational Number होगा बिटवीन 2 बाई 3 एंड 4 बाई 5 के। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं सेकंड क्वेश्चन माइनस थ्री बाई टू और फाइव बाई थ्री। यहाँ भी वही चीज़ देखेंगे, शर्त वही है कि एलसीएम लेने के बाद यानी कि डिनोमिनेटर जो भी आए उसके बाद न्यूमरेटर के बीच में 5 का हमें गैप चाहिए कम से कम, है ना। तो यहाँ पर हमने इसे इस प्रकार से अरेंज किया है, माइनस थ्री बाई टू, इसमें हमने मल्टीप्लाई किया यहाँ पर थ्री बाई थ्री का, तो देखिए ये हो गया 6 और ये हो गया माइनस नाइन, ठीक है। तो ये हो गया माइनस नाइन बाई सिक्स, तो लिख लेते हैं हम माइनस नाइन बाई सिक्स, और यहाँ पे फाइव बाई थ्री है, तो इसका भी डिनोमिनेटर हमें 6 करना है, तो 2 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। तो हमने यहाँ पर फाइव बाई थ्री में मल्टीप्लाई किया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का टू बाई टू से, तो ये हो गया 6 और ये हो गया 10। तो देखिए यहाँ पर ये इजी इसलिए हो गया क्योंकि इनका सिर्फ हम एलसीएम हमने लिया है, 6 किया है 2 और 3 का, उसके कारण ये माइनस नाइन और ये 10 हो रहा है, तो इनके बीच में 5 से ज़्यादा नंबर हैं, इसलिए हम आगे कुछ नहीं कर पाए और करने की ज़रूरत भी नहीं है। इस कंडीशन में अब हमें माइनस नाइन बाई सिक्स और टेन बाई सिक्स के बीच में कोई भी 5 नंबर हमें लिखने हैं, ठीक है। तो माइनस नाइन और टेन के बीच में हमें चाहिए। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम 5 Rational Number लिखने जा रहे हैं। तो यहाँ पर वन बाई सिक्स और two by six, three by six, four by six, five by six. Minus में भी हम शुरुआत कर सकते थे, माइनस नाइन के बाद यहाँ माइनस एट से भी हम चालू कर सकते थे कोई भी 5 Rational Number, लेकिन डिनोमिनेटर उनका 6 ही होना चाहिए। अब इसमें जो कटता है काटते हुए स्टैंडर्ड फॉर्म में हम Rational Number के फॉर्म में इसे हम ले आते हैं। तो यहाँ हमने लिखा वन बाई सिक्स, ये हो गया वन बाई थ्री, और यहाँ पर वन बाई टू, ये हो गया टू बाई थ्री और ये as it is five by six, तो हमने फाइव बाई सिक्स इसे लिखा। अब यहाँ पर देखिए वन बाई फोर और वन बाई टू के बीच में हमें लेना है, तो लिख लेते हैं वन बाई फोर। तो देखिए अगर हम इनके बीच में अगर सिर्फ हम इसका एलसीएम लेते हैं तो ये एट होता है, तो यहाँ पर टू आएगा क्योंकि फोर टू या एट तो टू होगा और यहाँ पर फोर होगा, तो टू और फोर के बीच में फाइव rational number हमें नहीं मिल रहा है, तो इसलिए हमें थोड़ा सा बड़ा नंबर चाहिए। तो एट में हम किसका मल्टीप्लाई करें, यानी इनके एलसीएम में किसका मल्टीप्लाई करें ताकि न्यूमरेटर के बीच में हमें फाइव का गैप मिल जाए। ठीक है, तो हम यहाँ पे करने जा रहे हैं वन बाई फोर में मल्टीप्लाई हम यहाँ पे कर रहे हैं टेन और टेन का ऊपर नीचे, तो ये हो गया ten by forty is equal to ten by forty. ठीक है, तो इसका भी डिनोमिनेटर हमें फोर्टी लाना है, तो फोर्टी लाने के लिए इसमें ट्वेंटी का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं कि वन बाई टू और यहाँ पर ये हो गया one by two into twenty by twenty, तो ये हमें मिला रिजल्ट ट्वेंटी बाई फोर्टी। तो देखिए टेन और ट्वेंटी के बीच में तो करीब करीब नाइन नंबर हमें मिलता हुआ दिख रहा है, तो हमें सिर्फ फाइव चाहिए। तो हम लिखेंगे फाइव rational number बिटवीन, इनके बीच में जो फाइव rational number होगा वो लिख सकते हैं eleven by forty, twelve by forty, thirteen by forty, fourteen by forty and fifteen by forty. इसको अगर हम स्टैंडर्ड फॉर्म यानी कि rational number के फॉर्म में अगर हम लाते हैं तो हम लिखेंगे यहाँ पे इलेवन बाई फोर्टी, ट्वेल्व कटता हुआ दिख रहा है फोर के टेबल से, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टेन, यहाँ पर एज इट इज, यहाँ टू से कटता हुआ दिख रहा है तो two by seven by twenty और यहाँ पर फाइव से कटता दिख रहा है तो थ्री बाई एट। इस प्रकार से तीनों जो क्वेश्चन दिए हुए हैं उनके फाइव rational number इस प्रकार से हम लिख सकते हैं।